आज की एक नई वीडियो में दोस्तों आपका फिर से स्वागत है। पहले तो दोस्तों नमस्कार, जो दोस्त नए आए हैं, नए यूज़र आए हैं हमारे चैनल पर। आज की इस वीडियो में आप दोस्तों सीखेंगे SBI ATM pin को चेंज करना। चाहे दोस्तों आप घर पर हैं, आप अपना पिन भूल चुके हैं, आप उसको फॉरगेट करना चाहते हैं, आपको जल्दी है, घर बैठे ही ये दोस्तों आप कर पाएंगे। लेकिन दोस्तों आप जब फॉरगेट करेंगे, फॉरगेट करने के बाद जो आपको पिन मिलेगा कुछ समय के लिए मिलेगा, एक दो दिन के लिए, उसके बाद आपको एटीएम में जाकर अपने पिन को बदलना ही होगा। तो आज की इस वीडियो में हम आपको दोनों प्रोसेस से बताने वाले हैं। घर बैठे भी आप फॉरगेट करेंगे और एटीएम में जाकर आपको कैसे करना है वो भी दोस्तों आपको बताएंगे। तो आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। अगर दोस्तों आप चैनल पर पहली बार विजिट करके आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में दोस्तों बेल आइकन को प्रेस कर लें, जो भी नई वीडियो आएगी सबसे पहले आपको मिल जाएगी। अगर वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक भी जरूर कर देना। तो आगे दोस्तों आप वीडियो वॉच करो कैसे आप अपना पिन बदलेंगे।
अब दोस्तों आप सिंपली पिन क्रिएट करने के लिए, पिन फॉरगेट करने के लिए अपने मोबाइल फ़ोन पर आएंगे, एसएमएस पर जाएंगे और यहाँ पर दोस्तों आपको एक जो डिजिट देना होगा, जिसमें दोस्तों आप यहाँ पर इस नंबर पर मैसेज करेंगे 567676। इस पर दोस्तों आप पहले तो अपना एक मैसेज क्रिएट करेंगे, जिसमें दोस्तों आपको ऊपर एक मैंने सैम्पल मैसेज लिख दिया है। पहले दोस्तों आप पिन लिखेंगे, उसके बाद दोस्तों आप जब पिन लिखेंगे, यहाँ पर दोस्तों आप देख रहे होंगे मैंने पिन लिख दिया। ऐसे दोस्तों आप पिन लिखेंगे, उसके बाद स्पेस देंगे, फिर यहाँ पर दोस्तों आपका जो कार्ड होगा, जो कार्ड डेबिट कार्ड है, उसके लास्ट 4 डिजिट यहाँ पर दोस्तों आपको लिखने होंगे। उसके बाद फिर आप स्पेस देंगे, फिर दोस्तों आपका जो खाता होगा उसके भी यहाँ पर आपको जो लास्ट 4 डिजिट होंगे वो दोस्तों आपको यहाँ पर लिखने होंगे, जैसे दोस्तों मैं लिख रहा हूँ। इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, जिस सिम के अटैच में दोस्तों आपका खाता है, जिस नंबर पे आपका खाता अटैच है, उसी से दोस्तों आपको एसएमएस करना है। जब दोस्तों आप एसएमएस करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे, यहाँ पर जो आपको ये मैसेज शो हो रहा है, your request has been successful. यहाँ पर दोस्तों आपकी जो रिक्वेस्ट होगी वो यहाँ पर फॉरवर्ड होगी आपके बैंक को, और यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे shortly received the response from bank. फिर दोस्तों यहाँ पर होगा क्या, आपको साथ में ही दोस्तों मिल जाएगा एक पिन। यहाँ पर दोस्तों आप देख रहे होंगे, यहाँ पर आप देखेंगे बी अवर, यहाँ पर do not share this message, यहाँ पर आपको पिन मिल चुका है। यही दोस्तों आपका पिन होगा, पासवर्ड होगा एटीएम का, जो दोस्तों आप घर पर फॉरगेट करेंगे। इसके बाद दोस्तों आपको 2 दिन के बाद दोस्तों अपने एटीएम में जाना होगा। वहां पर दोस्तों आप 24 आवर से पहले पहले दोस्तों आपको अपना पिन चेंज करना होगा। यहाँ पर दोस्तों आपको लिखा भी हुआ है। तो ये दोस्तों आप जो घर पर नॉर्मली फॉरगेट कर पाएंगे। अब दोस्तों हम चलते हैं एटीएम में, कैसे आप एटीएम में जाकर अपने पिन को करेंगे चेंज।
अब यहाँ पर दोस्तों आप एटीएम मशीन में अपना एटीएम डालेंगे, उसके बाद ऊपर देखेंगे कि सभी ट्रांजैक्शन आ जाएंगी। इसके बाद सिंपली दोस्तों आपके सामने ये आ जाएगा। इंग्लिश पे आप सिंपली क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप देखेंगे कि आपके सामने सभी ऑप्शन आ चुकी हैं। अब यहाँ पर दोस्तों आपको नीचे ऑप्शन आएगा पिन चेंज का, तो यहाँ पर दोस्तों आप पिन चेंज पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना अकाउंट नंबर डालना होगा, फिर यहाँ पर नेक्स्ट पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे आपके जो रजिस्टर नंबर होगा उस पर ओटीपी भेजा जाएगा, वो ओटीपी डालने के लिए नेक्स्ट पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पर दोस्तों आपको वो ओटीपी 4 डिजिट का यहाँ पर डाल देना है। जब दोस्तों आप ये डिजिट डालेंगे फिर यहाँ पर दोस्तों आपको आगे सबमिट पे क्लिक करना होगा, यानी कि नीचे आगे के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। फिर यहाँ पर दोस्तों देखेंगे कि आपका ये पिन नया वाला आपको रखना होगा। फिर यहाँ पर आप 4 डिजिट का 2 बार री एंटर करेंगे और यहाँ पर आपका ये कंप्लीट हो जाएगा। तो ऐसे दोस्तों आप अपने पिन को क्रिएट कर पाएंगे।
तो आशा करता हूं दोस्तों आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया है तो एक लाइक जरूर करके जाना और हमें अपनी राय बताकर जाना कि आज तक आपको ऐसी हेल्प मिली या फिर नहीं मिली। अगर दोस्तों आपका कुछ डाउट है वो आप क्लियर कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, अगली वीडियो में कुछ नई जानकारी लेकर हाजिर होंगे। जय हिंद दोस्तों।